Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम शुरू करने वाले हैं Theoryofmachine chapter one simple mechanism. तो उसमें पहला कॉन्सेप्ट, पहला टॉपिक है machine. तो machine क्या होती है उसके बारे में देखते हैं। machine एक असेंबली होती है। किस चीज़ की असेंबली होती है? लिंक्स और एलिमेंट की असेंबली होती है machine के अंदर। जब भी या तो लिंक में हम मोशन अप्लाई करेंगे या एलिमेंट में मोशन या फोर्स अप्लाई करेंगे, तो एक में अप्लाई करेंगे यानी कि एक रिसीवर होगा और दूसरा क्या करेगा, उस किस तरह का मोशन है, यानी कि मोशन को देखते हुए उसके अकॉर्डिंग, यानी कि कनेक्शन क्या है उस मोशन का या किस तरीके से कनेक्शन है लिंक्स के बीच में या एलिमेंट्स के बीच में, तो एक मोशन को रिसीव करेगा और दूसरे पे ट्रांसफ़र करेगा। तो वो डिपेंड करेगा कि कैसा कनेक्शन है। और ऐसे ही क्या होगा, एक फोर्स रिसीव करेगा और दूसरा डिपेंडिंग अपॉन दी कनेक्शन वो सुटेबली दूसरे लिंक या एलिमेंट के ऊपर फोर्स या मोशन जाएगा। तो machine में असेंबली होती है लिंक और एलिमेंट्स की, जिसके अंदर फोर्स एंड जो मोशन है वो एक के ऊपर लगाते हैं और डिपेंड करता है कि क्या कनेक्शन है उनका एक दूसरे के साथ में। तो इस तरीके से मोशन और फोर्स ट्रांसफ़र होते हैं एक दूसरे के साथ में। तो machine एक ऐसा डिवाइस है जो रिसीव करता है एनर्जी को कुछ अवेलेबल फॉर्म में और यूटिलाइज करता है कुछ काम करने के लिए। यानी कि machine is a device which receive energy in some available form and utilize it to do some particular type of work. ठीक है, फिर आता है हमारा Theoryofmachine. Theoryofmachine जो basic Introduction है, Theoryofmachine क्या है कि इसमें हम देखते हैं, स्टडी करते हैं रिलेटिव मोशन अलग अलग पार्ट्स में जो लगता है machine के और अलग अलग पार्ट्स में फोर्स लगता है उनका रिलेटिव मोशन, यानी कि टोम के अंदर हम करते हैं रिलेटिव मोशन अलग अलग पार्ट्स में जो लगता है machine के और किस तरीके से फोर्स लगता है। ठीक है, तो इसके सब डिवीजन क्या है, kinematics of machine and dynamics of machine, com and dome. ठीक है, काइनेमेटिक ऑफ machine में हम क्या करते हैं, रिलेटिव मोशन जो पार्ट्स पे लगेगा machine की वो स्टडी करते हैं, बट जिस वजह से फोर्स लगा, जिस फोर्स की वजह से मोशन हो रहा है उसको हम नहीं करते, यानी कि जिस फोर्स की वजह से मोशन हो रहा है उसको कंसीडर नहीं करते हैं, ओनली रिलेटिव मोशंस को देखते हैं। ठीक है, और डोम में क्या करते हैं हम, फोर्सेस की स्टडी करते हैं, मशीन्स के अंदर फोर्सेस की स्टडी करते हैं। इसके सब डिवीजन क्या है, static and kinetics. Static and kinetics, static में नाम से ही पता चल रहा है कि मोशन में नहीं है, यानी कि static कंडीशन में है, जब भी जो भी machine है उसमें क्या है, हम स्टडी करेंगे फोर्सेस की, यानी कि static के अंदर स्टडी करेंगे फोर्सेस की जो कि अलग-अलग पार्ट ऑफ द machine में लगेंगे, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट पार्ट है machine के उसमें लगेंगे। लेकिन क्या होना चाहिए, वो पार्ट रेस्ट पे होना चाहिए, यानी कि जिस पार्ट पे फोर्स लगा है वो पार्ट रेस्ट पे होना चाहिए, static कंडीशन में होना चाहिए, तभी उसके ऊपर फोर्स की स्टडी करेंगे। उस फोर्स की स्टडी को क्या कहते हैं, static बोलते हैं। kinetic क्या होता है, इसमें मोशन हो रहा है और मोशन में आपको पता है कि सेल्फ वेट यानी कि इनर्शिया फोर्स भी आता है, तो मोशन के साथ साथ हम फोर्स को भी देखें या इनर्शिया फोर्स को भी स्टडी करें, वो क्या होती है, काइनेटिक्स होती है। ठीक है, तो ये था बेसिक डिस्कशन। I think आपको हेल्पफुल लगा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है, तो आप लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको अच्छी नहीं लगी है या जो भी आपकी क्वेरी है, क्वेश्चन है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हैं। Thank you, have a nice day.